दोस्तों नमस्कार, वेलकम बैक अगेन. हमारी बुक चल रही है how to win friends and influence people. इसका पहला पार्ट जो है हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम देखेंगे सेकंड पार्ट में क्या बोलते हैं ऑथर। तो सेकंड पार्ट है, तो दोस्तों सेकंड पार्ट है लोगों का चहेता बनने के बेस्ट उपाय क्या हैं। इसको भी सब डिवाइड किया है अलग-अलग चैप्टर्स में। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला चैप्टर, सबसे पहला चैप्टर है नंबर वन। सबसे पहला चैप्टर है अपना हर जगह स्वागत कैसे करवाएं। दोस्तों लोगों का दिल कैसे जीता जाए ये सीखने के लिए आपको किसी बुक की ज़रूरत नहीं है। एक ऐसा जानवर जिसको ना तो अंडे देने पड़ते हैं, ना तो खेत बोने पड़ते हैं, ना ही कुछ और काम करना पड़ता है, वो आपके आसपास रहता है। आप हल्का सा उसको पुचकार दीजिए तो वो आपका हो जाता है। वो निस्वार्थ भाव से आपके आगे पीछे पूंछ हिला हिला के चलता है। जी हाँ, मैं डॉग की बात कर रहा हूँ। जितने भी डॉग लवर हैं वो भी जानते होंगे कि कोई स्ट्रीट डॉग भी है, उसको भी आप अगर अच्छे से पुचकारोगे, एक बिस्किट खिला दोगे, वो पूरी उम्र उस चीज़ को याद रखेगा और आपका वफादार बना रहेगा। तो वो क्या करता है दोस्तों, वो आप में रुचि लेता है कि ये व्यक्ति मुझे क्यों प्यार दे रहा है। तो अगर आप दूसरों में रुचि लेने लगेंगे तो आपके बहुत सारे फ्रेंड्स बनेंगे और हर जगह आपका स्वागत होगा, आप लोगों के चहेते बन जाएंगे। हम ये चाहते हैं कि दूसरे लोग मुझ में रुचि लें, है ना। अगर मेरे को इम्पोर्टेंट लगना है तो दूसरा मुझ में रुचि ले, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता। दोस्तों लोगों की रुचि किस में होती है? उनकी रुचि सुबह शाम दोपहर सिर्फ खुद में होती है। अगर उनके प्रॉफिट का कोई चीज़ है तो वो तब सुनेंगे आपकी बात, अदरवाइज़ नहीं सुनेंगे। इसलिए आपको दूसरों को खुद में रुचि नहीं लानी है, आप उनमें इंटरेस्ट दिखाइए, उनका, उनको क्या पसंद है उसकी तारीफ़ कीजिए, जैसे पहले बताया, तो ऑटोमेटिकली वो आपको भी पसंद करने लगेंगे। न्यूयॉर्क की एक टेलीफोन कंपनी ने सर्वे करवाया कि जो दो लोग बात करते हैं, 500 लोगों पे उन्होंने सर्वे करवाया कि दो लोग आपस में बात करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा बोले, बोला जाने वाला शब्द क्या है। तो आप जानते ही होंगे वो क्या है, वो है मैं, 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 मैंने, मैं, मैं। तो मैं ज़्यादातर लोग करते हैं क्योंकि वो खुद में इंटरेस्टेड होते हैं, वो अपनी बात बताने में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। एक प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक है अल्फ्रेड एडलर, उन्होंने एक बुक लिखी है बहुत शानदार, जिसमें उन्होंने बताया है कि अगर आपकी दूसरों में रुचि नहीं है तो आप अकेले रह जाएंगे, आप में कोई भी रुचि नहीं दिखाएगा और आप जीवन भर अकेले चलेंगे और दुखी रहेंगे। दोस्तों हमें अगर ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त बनाने हैं और लोगों में अपने लिए इंटरेस्ट जगाना है तो उत्साह से बात करनी पड़ेगी। आप जब भी किसी से मिलें, किसी से बात करें तो एक्साइटमेंट के साथ बात करें कि yes I like you, that's why I am talking to you. उनके फ़ोन पे भी बात करें तब भी उत्साह से बात करें, तो आपके दिल में उसके लिए अंदर से प्रेम दिखना चाहिए, तो बदले में उससे भी आपको प्रेम मिलेगा, उत्साह मिलेगा और साथ में वो भी आपको पसंद करना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों ये सिद्धांत याद रखिए, दूसरे लोगों में रुचि दिखाइए जिससे वो आप में रुचि दिखाएंगे। दोस्तों दूसरा चैप्टर है इमीडिएटली प्रभावित करने का आसान तरीका। सबसे ज़्यादा तत्काल प्रभावित करने का तरीका क्या है? वो है आपकी मुस्कुराहट। अगर आपको सामने वाले व्यक्ति के पास जाके स्माइल देने में दिक्कत आती है तो I hope आपको वो अच्छा नहीं लगेगा, ना उसको आप अच्छा लगेंगे कभी। एक न्यूयॉर्क में पार्टी हुई, एग्जाम्पल दिया है यहाँ पे कि एक महिला बहुत ही सज धज के आई थी, बहुत सारे उसके शरीर पर गहने थे, मोतियों से भरे हुए हार थे और उसकी ड्रेस बहुत खूबसूरत थी, लेकिन बस उसमें एक चीज़ की कमी थी, उसका जो चेहरा था वो बता रहा था कि वो अलग है। उसके चेहरे से स्वार्थ और लालच के भाव टपक रहे थे, इसलिए उसकी जो चमक दमक है वो अपने चेहरे से अलग थी। हमारा जो काम है वो हमारे शब्दों से ज़्यादा काम करता है, तेज़ी से काम करता है। जैसे आप अगर कहेंगे किसी को मैं आपको पसंद करता हूँ, आप बहुत अच्छे हैं, आपसे मिलकर अच्छा लगा, तो शायद वो आपको पॉजिटिव ना माने, लेकिन अगर आपके चेहरे पे स्माइल है, आप मुस्कुरा के कहेंगे थोड़ा सा, तो ऑब्वियसली उसको लगेगा कि वो सच्चे दिल से आप उसको ये बातें कह रहे हैं। न्यूयॉर्क के एक बहुत बड़े डिपार्टमेंट स्टोर के मैनेजर ने dale carnegie जी को बताया था कि मैं एक कम पढ़े लिखे लेकिन मनमोहक स्माइल वाले व्यक्ति को काम पर रखना पसंद करेंगे, बजाय इसके कि वो पीएचडी किए हुए एक गंभीर चेहरे वाले व्यक्ति को रखें, क्योंकि उसकी स्माइल उसके जो सेल्स है उसमें दस गुना उन्नति कर सकती है, बढ़ोतरी कर सकती है, इसलिए स्माइल ज़रूरी है। आप खुद सोचिए, आप किसी बैंक में जाते हैं और वहाँ पे तीन चार लोग आपके सामने बैठे हैं, आपको पता नहीं है कहाँ जाना है, लेकिन उनमें से एक का चेहरा स्माइल सा है, वो हंस के सभी से बात कर रहा है, और एक बड़ा गंभीर होके और दूसरा थोड़ा गुस्से में बात कर रहा है, तो आप, आप कहाँ जाएंगे? ऑब्वियसली है आप उसी के पास जाएंगे जो स्माइल करके मुस्कुरा के थोड़ा सा अपने कस्टमर से बात कर रहा है। दोस्तों आपको मुस्कुराना बुरा लगता है या आप मुस्कुराते नहीं हैं तो इस कंडीशन में dale carnegie बोलते हैं कि आप क्या कर सकते हैं। तो एक ही काम करिए, खुद को मजबूर करिए मुस्कुराने पे। सीटी बजाइए, गुनगुनाइए, गाना गाइए, खुद को खुश रखिए। अगर खुद को खुश रखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको मुस्कुराना आ जाएगा और आप दूसरों से भी वैसे ही बात करेंगे। शेक्सपियर ने कहा था कि कोई भी चीज़ अच्छी या बुरी नहीं होती, केवल हमारा देखने का उसको नज़रिया जो है वो अच्छा बुरा हो सकता है। सुख और दुख का भी सेम दोस्तों, इससे कोई लेना देना नहीं है कि आपके पास कितना है या दूसरे के पास कितना है। दो व्यक्ति उनके पास एक जैसा धन दौलत है, लेकिन उनमें से एक दुखी होगा और एक सुखी होगा। रीज़न यही है कि वो अंदर से अच्छा फील करता है कि मेरे पास जितना है मैं उसमें खुश हूँ, और दूसरा हमेशा खुश नहीं रहेगा। वो या तो लालसा करेगा या तो कोसता रहेगा खुद को कि मेरे पास कम क्यों है, मेरे पास ज़्यादा क्यों नहीं है, इतना ही क्यों है। तो जो कंडीशन है उसमें खुश रहना सीखिए, तो ऑटोमेटिकली आप दूसरों को भी खुशी से देखेंगे, आपका नज़रिया दूसरों को देखने का चेंज हो जाएगा। बैकग्राउंड नॉइज़ को काइंडली इग्नोर करिएगा। सुबह का टाइम है और मंदिर का स्पीकर भी है और एंबुलेंस की आवाज़ भी है। तो चीनी दार्शनिक जो हैं वो बहुत महान थे। इस रीज़न में वो कहा करते थे, वहाँ चाइना में एक कहावत है कि अगर आपको मुस्कुराना नहीं आता है तो आपको दुकान नहीं खोलनी चाहिए, आपको व्यापार नहीं करना चाहिए। कितना बड़ा मैसेज है। अगर आप मुस्कुरा नहीं सकते तो काइंडली दुकान ना खोलिए। आपकी जो मुस्कुराहट है वो एक सद्भावना का संदेश है, वो दूसरों के लिए एक मैसेज है कि आपके मन में उनके लिए वेलकम है, आप उनको पसंद करते हैं। तो ये है सिद्धांत, मुस्कुराएँ हमेशा। तीसरा चैप्टर है दोस्तों इस पार्ट के अंदर, अगर आप ये काम नहीं कर सकते तो आप मुश्किल में हैं। कौन सा काम है ये देखते हैं। दोस्तों नाम याद रखिए, यही वो काम है जो आपको करना है। आप सामने वाले व्यक्ति का अगर नाम याद रखते हैं, हर किसी को अपना नाम बहुत पसंद कर होता है। सबसे मीठा नाम लगता है उस व्यक्ति को अपना पूरी दुनिया में। कोई जा रहा है, आप अगर उसको नाम से पुकारेंगे, अब मैं ये नहीं कह रहा कि अपने से बड़ों को नाम से पुकारें, लेकिन जो अपने हम उम्र हैं या अपने से छोटे हैं उनको आप नाम से अगर पुकारेंगे, यानी किसी व्यक्ति का नाम याद रखेंगे तो उसको बहुत प्रसन्नता होती है। एक व्यक्ति ऐसे थे जो जिनके बारे में dale carnegie बोलते हैं, ये अफवाह है कि उनको बीस हज़ार लोगों के नाम याद हैं। तो वो उनसे पूछने गए कि क्या आपको सच में बीस हज़ार लोगों के नाम याद हैं? तो तो वो बोलते थे कि ये अफवाह है, मुझे पचास हज़ार लोगों के नाम याद हैं। तो ऐसा कैसे हुआ? वो नाम याद रखते थे, वो मेहनत करते थे नाम याद रखने में। उनका नाम था जिम फर्ले। वो ऐसा कैसे करते थे? तो वो बताते थे कि एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि वो जब भी किसी व्यक्ति से मिलते थे, उनकी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में, वो क्या करते हैं, उनका घर कहाँ पे है, क्या व्यवसाय करते हैं, वो सारा कुछ उससे पूछते थे। और इन्हीं आंकड़ों को, तथ्यों को वो जोड़ करके वो अपने दिमाग में बिठा लेते थे कि अच्छा ये व्यक्ति ये ये काम करता है, उसका नाम ये होगा। तो उस तरीके से वो इतने सारे लोगों का नाम याद रखते। और बहुत सारी यहाँ पे कहानियाँ, स्टोरियाँ dale carnegie ने लिखी हैं, जिसमें उन्होंने जिक्र किया है कि नाम किसी का याद करना तो ठीक है, लेकिन अगर आप उनके नाम को गलत लिखते हैं तब भी आपको बहुत बड़ा एक नुकसान हो सकता है, उस व्यक्ति को आप खो देते हैं, उसका आत्मविश्वास हर्ट होता है, उसका अंदर से जो पर्सनली उसको हर्ट होता है अगर आप पेपर पे या कहीं भी या लेटर में उसका नाम गलत लिखते हैं। तो नाम तो याद रखना है, साथ में नाम का स्पेलिंग्स कभी गलत नहीं लिखने हैं सामने वाले व्यक्ति के। दोस्तों, एंड्रयू कार्नेगी जिन्हें स्टील किंग कहा जाता था दुनिया का, उनकी सफलता का क्या राज था? तो उनके बारे में भी यही कहा जाता है कि अपने एक एक वर्कर का उनको नाम याद था, अपनी कंपनी में काम करने वाले का उसे नाम से पुकारते थे, जिससे उनके वर्कर्स में उनके लिए बहुत इज्जत बढ़ जाती थी। वर्कर को, एक छोटे व्यक्ति को लगता था कि इतना बड़ा महान व्यक्ति मेरा नाम जानता है, तो ये इफ़ेक्ट होता है। आपने भी देखा होगा अपने ऑफिस में जहाँ पे पाँच सौ हज़ार से लोग ज़्यादा काम करते हैं और कंपनी के ऑनर जो हैं आपको नाम से बुलाएं, आपको लगता है कि नहीं मुझे मुझे रिकॉग्नाइज़ करते हैं मालिक, मुझे जानते हैं कंपनी के मालिक, मैं कौन हूँ। तो ये बहुत बड़ा इफ़ेक्ट होता है। सेकंड एक और एग्जांपल दिया है एंड्रयू कार्नेगी का ही कि एक स्टील कंपनी के साथ उनका बहुत समय से रेस चल रही थी कि कौन आगे जीतेगा। तो एक कंपनी के लिए टेंडर खुला और एंड्रयू कार्नेगी को वो टेंडर मिल गया। तो जो सामने प्रतिद्वंदी कंपनी के मालिक थे उनके साथ उन्होंने बात करना शुरू किया कि देखिए मैं आपके साथ मिलकर काम करना चाहता हूँ। तो सामने वाले मालिक ने पूछा कि कंपनी का नाम क्या होगा? तो एंड्रयू कार्नेगी ने जो मालिक का नाम था पुलमैन, उन्होंने कहा कि पुलमैन पैलेस कार हमारी कंपनी का नाम होगा। तो जो पुलमैन थे वो अंदर ही अंदर बहुत हर्ष से मुस्कुराए। पहले वो उनके प्रति घृणा रखते थे कि द्वेष रखते थे, लेकिन ये बात सुनकर वो उन्होंने बोलने लगे कि आइए अंदर चलकर बात करते हैं इसके बारे में कि कैसे हमें अपने बिज़नेस को आगे बढ़ाना है। तो वो एक ही मिनट में राज़ी हो गए। इसीलिए एंड्रयू कार्नेगी ने जब तक अपनी स्टील कंपनी में काम करवाया दोस्तों, कभी भी उनकी कंपनी में हड़ताल नहीं हुई।
ये एक फैक्ट है। अक्सर यही होता है कि हम जिससे मिलते हैं, जिस व्यक्ति से मिलते हैं, हम उसका नाम भूल जाते हैं, बड़ी जल्दी भूल जाते हैं। और अगर आपको पॉलिटिक्स में जाना है, राजनीति में जाना है, तो ये सबसे बड़ा सबक होता है। अगर आपको व्यक्तियों के नाम याद हैं तो वो व्यक्ति आपके साथ लंबे समय तक जुड़ा रहेगा, उसका जुड़ाव रहेगा। सेम वैसे ही जैसे मैंने कंपनी के मालिकों के बारे में बताया। फ्रांस के जो सम्राट थे नेपोलियन तृतीय, जो नेपोलियन महान सम्राट था उसके तीसरे वंशज थे, वो हमेशा, उनका भी दावा है कि वो बहुत सारे नाम याद रखते थे। तो उनका तकनीक यही था कि जब उनको नाम साफ ना हो तो वो सामने वाले व्यक्ति से, तो वो उनकी तकनीक ये थी कि वो सामने वाले व्यक्ति को अगर सही से सुन ना पाए हों तो वो दोबारा उनसे पूछते थे, माफ़ कीजिए मैं आपका नाम ढंग से सुन नहीं पाया। और अगर उनका नाम कुछ अटपटा हो तो वो सामने वाले से ये पूछते थे कि माफ़ कीजिए आपका नाम का स्पेलिंग कैसे लिखते हैं वो मुझे कृपया बता दीजिए। और वो घंटों तक उस नाम की प्रैक्टिस, लोगों के नाम लिखने में, याद करने में प्रैक्टिस करते थे। तो दोस्तों, अगर कोई विशेष व्यक्ति होता था तो वो बार-बार उसका नाम लिखते थे और निकले के बाद उस कागज़ को फाड़ के फेंक देते थे। तो विजुअलाइजेशन के तरीके से उसका नाम याद रखते थे। तो दोस्तों याद रखिए, ये कोई राजनेताओं की या बड़े लोगों की कला नहीं है। याद रखना नाम जो है एक लीडरशिप को बढ़ावा देता है। अगर आप लीडर बनना चाहते हैं तो ऑब्वियसली, अगर आप लीडर बनना चाहते हैं तो ऑब्वियसली नाम याद रखिए सभी के। तो ये एक जादू है जो बहुत असल तरीके से काम करता है। तो हमेशा याद रखिए, सामने वाले का नाम उसके लिए संसार में सबसे मधुरतम शब्द है और सबसे महत्वपूर्ण शब्द है। फोर्थ चैप्टर है दोस्तों, अच्छा वक्ता बनने का सबसे आसान तरीका। अगेन इस चैप्टर में एक बड़ा इंटरेस्टिंग एंड्रयू कार्नेगी का एक किस्सा है कि वो एक पार्टी में गए थे और अक्सर वो बड़े सारे कंट्रीज़ में घूमा करते थे। तो उन दिनों वो दक्षिण अफ्रीका घूम के आए थे। तो उन्हीं के समकक्ष एक लेडी बैठी थी जिनको वो खेल खेलना नहीं आता था, जो कार्नेगी भी नहीं खेलते थे। तो उन्होंने बैठा कि वो दोनों बैठे और उस महिला ने पूछा कि वाह कार्नेगी सर, मैं भी अपने पति के साथ बहुत सारी जगह पे घूमी हूँ, मैंने यहाँ घूमी हूँ, वहाँ घूमी हूँ, ये देखा है, आप कृपया अपने बारे में बताएं, आपने क्या-क्या देखा अफ्रीका में और कहाँ-कहाँ घूमे हैं। और उसके बाद कार्नेगी बोलते हैं वो महिला तीस मिनट तक बोलती रही। उनसे, उन्होंने मुझसे ये नहीं पूछा कि मैं कहाँ गया था, कहाँ घूमा था, उन्होंने नहीं सुना। दरअसल वो एक अच्छा लिसनर, श्रोता ढूँढने की फिराक में थी, जिसको वो अपने बारे में सुना सके। हम अगर बिज़नेस करते हैं दोस्तों तो हम ज़्यादातर अपने ग्राहक ऐसे ही खो देते हैं। जैसे एक न्यूयॉर्क के डिपार्टमेंटल स्टोर ने खो दिया था, लेकिन बच गए। उस डिपार्टमेंट स्टोर में काम करने वाले एक सेल्समैन ने आ, महिला को एक कोट स्पेशल सेल लगी थी, उनको एक कोट दिया। वो महिला उस कोट को लेके अपने घर गई और घर जाके उन्होंने देखा कि उसमें एक सिलाई उधड़ी हुई है थोड़ी सी। वो अगले दिन फिर उस कोट को लेके आई और सेल्समैन को कहने लगी कि ये उधड़ी हुई है। लेकिन सेल्समैन ने दीवार पर टंगे हुए वर्ड्स की तरफ, पोस्टर की तरफ इशारा किया कि सेल में लगा हुआ कोई भी सामान वापस नहीं होगा, चाहे वो कैसा भी है। तो यही सुनते ही वो औरत जो है आग बबूला हो गई और बुरा भला कह के जाने लगी। लेकिन उस डिपार्टमेंटल स्टोर के मैनेजर जो थे उन्होंने उस महिला को सुना, उनको रोका, पूरी बात सुनी दोनों की और सेल्समैन को कहा कि ये हमारे बहुत ही इम्पोर्टेंट कस्टमर हैं, इनके लिए ये रूल नहीं लागू होता, आप इनको एक्सचेंज करके दीजिए। तो सेल्समैन हैरान था क्योंकि ऐसा कोई भी रूल नहीं था जो उन्हें पता था। लेकिन इसी वजह से जो डिपार्टमेंटल स्टोर के मैनेजर थे उन्होंने अपना एक कस्टमर बचा लिया और वो महिला फिर हर सप्ताह वहीं से ही सामान खरीदती थी, कोई भी सामान था, क्योंकि उसका ट्रस्ट जनरेट हो चुका था उस मैनेजर के प्रति। तो दोस्तों, सुनने की कला बहुत ही महत्वपूर्ण है और यही काम है जो आपको करना है। ज़्यादा सुनिए, ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ज़्यादा सुन सकते हैं दूसरे को सुनिए, क्योंकि सुनने से जितनी भी भड़ास होती है दूसरे व्यक्ति की वो निकल जाती है, वो अपना मन हल्का कर लेता है या उसका जो ईगो है वो सेटिस्फाई हो जाता है और उससे फिर वो आपके ऊपर ट्रस्ट करने लगता है कि आप उनकी बात सुनते हैं और आप उस व्यक्ति को कमा लेते हैं। दोस्तों, बुक में लिखा है कार्नेगी जी ने, अगर आप चाहते हैं कि दूसरे आपको देखकर मुंह फेर लें, अपनी पीठ कर लें, आपकी बात ना सुने, तो इसका एक बहुत ही अचूक फॉर्मूला है। आप कभी भी उनकी बात ना सुनें। आप जो अगर कोई व्यक्ति बात कर रहा है उसको बीच में टोकें, उसको बार-बार बीच में टोकते रहें, तो वो व्यक्ति आपकी बात नहीं सुनेगा, आपसे पीठ मोड़ लेगा, आपसे मुंह मोड़ लेगा, आपको देखते ही अपनी डायरेक्शन चेंज कर देगा। तो क्या आप ऐसे लोगों को जानते हैं? और वो बोलते हैं दुर्भाग्य से मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानते हैं, जानता हूँ जो सिर्फ अपने ही बारे में बात करना चाहते हैं। तो इसलिए अगर आप एक अच्छे बेटर कम्युनिकेशन वाले बनना चाहते हैं तो दूसरे की बात सुनने, दूसरे को सुनना पसंद करें, दूसरे की बातें ध्यान से सुनें ताकि उनको लगे कि आप उनकी बातें सुन रहे हैं।
तो दोस्तों, सार यही है कि अगर किसी व्यक्ति का दांत में दर्द है तो वो अपने दांत की दर्द को ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा, भले ही उसके सामने किसी का एक्सीडेंट हो गया हो, उसको ज़्यादा चोट लगी हो, लेकिन वो अपने दांत की दर्द को ज़्यादा दर्दनाक बताएगा। तो लास्ट में संदेश यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए लोगों की बात और उनको अपनी बात बताने के लिए प्रोत्साहित करिए ताकि वो आपको अच्छा माने। दोस्तों, नेक्स्ट चैप्टर है लोगों का खुद में इंटरेस्ट कैसे जगाएं। तो एक थियोडोर रूजवेल्ट नाम के महाशय थे, वो क्या करते थे कि जब भी उनके पास कोई गेस्ट आना होता था तो वो उस गेस्ट के बारे में जानकारी लेते थे, उसको क्या पसंद है, उसको क्या क्या चीज़ें पसंद है, कौन कौन सी चीज़ उसको पसंद है। और जब वो गेस्ट आता था तो वो उन चीज़ों के बारे में उससे बात करते थे, प्रशंसा करते थे। किसी के दिल का रास्ता आप तब पाते हैं जब आप उस व्यक्ति के बारे में अच्छा बोलते हैं या तो उसको जो चीज़ें पसंद हैं उनके बारे में अच्छा बोलते हैं या उसके सामने बात करते हैं। तारीफ करना दोस्तों, दूसरे की एक सच्ची तारीफ करना दोनों पार्टीज के लिए बेनिफिशियल होता है। तो हमेशा ये याद रखिए कि अपने में इंटरेस्ट अगर आपको जगाना है तो दूसरे व्यक्ति को आपको वो चीजें बोलनी पड़ेंगी जो उसको पसंद है। नेक्स्ट चैप्टर है दोस्तों, कैसे इंस्टेंटली लोग आपको पसंद करें। दोस्तों, dale carnegie जी बोलते हैं कि आप कैसे दूसरे को खुद को पसंद करवा सकते हैं कि वो इंस्टेंटली आपको देख के आपको पसंद करने लगे। तो मैं हमेशा ये जानना चाहता था कि मैं सामने वाले व्यक्ति के बारे में क्या जानता हूँ, क्या अच्छी चीज़ें उसके बारे में जानता हूँ। अगर कुछ भी नहीं पता तो उसकी अपीयरेंस के बारे में जो चीज़ आपको अच्छी लग रही है आप उसके बारे में बात कर सकते हैं। जैसे उन्होंने एग्जाम्पल के लिए एक क्लर्क का एग्जाम्पल दिया है कि क्लर्क की जॉब बोरिंग होती है थोड़ी, तो उनके पास जो क्लर्क थे वो बहुत ही बोरिंग तरीके से उनको मिलने वाले थे, लेकिन जब वो पहली बार उनके पास गए तो उन्होंने उनके बालों की तारीफ की कि आपके बालों का कलर बहुत अच्छा है। तो क्लर्क जो है खुश हो गए, वो बोलने लगे कि अक्सर लोग मेरे बालों की तारीफ करते हैं और थैंक यू एडमायर करने के लिए। तो वो उनको पसंद करने लगे। हालाँकि उनका नेचर ऐसा नहीं था, लोग बोलते थे वो बहुत ही खड़ूस स्वभाव के हैं, वो गुस्सैल मुँह बना के बैठे रहते हैं क्लर्क। लेकिन जैसे ही वो डेल सर के साथ मिले और dale carnegie जी ने उनकी तारीफ की तो उनका स्वभाव जो है वो इमीडिएटली चेंज हो गया, वो उनको लाइक करने लगे।
अगर आप किसी की प्रशंसा करेंगे ना दोस्तों, बिना कुछ उससे चाहे कि आप उससे कुछ नहीं चाहते, लेकिन फिर भी आप उसकी सामने वाला है उसकी प्रशंसा करिए, तो वो लंबे समय तक आपकी उस प्रशंसा को याद रखेगा और इसी तरीके से आपको याद रखेगा, वो आपको पसंद भी करेगा। क्या जाता है हमारा कि अगर आप थोड़ी सी प्रशंसा कर दें, सच्ची प्रशंसा उसके बारे में, किसी ऐसी चीज के बारे में जो आपको अच्छी लगे, तो आप हार्टली जब एक चीज बोलेंगे ना तो सामने वाला ऑब्वियसली आपको याद रखेगा कि ये दिल से मेरी प्रशंसा कर रहा है और बदले में इसको कुछ नहीं चाहिए। ह्यूमन कंडक्ट का, व्यवहार का एक पुराना लॉ है कि हमेशा सामने वाले को इम्पोर्टेंट फील करवाएँ, तो ऑटोमेटिकली वो आपको पसंद करने लगता है। ह्यूमन नेचर का डीपेस्ट प्रिंसिपल है कि वो मरते हैं खुद की प्रशंसा करवाने को, कि ताकि कोई उन्हें स्पेशल समझे, कुछ अच्छा बोले। तो आप किसी को जिससे भी दिन में मिलते हैं उसके बारे में अच्छा बोलिए, वो पर्सन आपका हो जाएगा। एक बहुत ही पुरानी कहावत है दोस्तों, जो कि भगवान बुद्ध के समय से है, जीसस क्राइस्ट के आने से भी पहले से है, लेकिन हर एक पुस्तकों में वो आपको मिल जाएगी कि सामने वाले के साथ ऐसा व्यवहार कीजिए जैसा आप अपने साथ चाहते थे। तो ऑब्वियसली आपके साथ भी कोई अच्छा बोले, आपकी प्रशंसा करे तो आपको अच्छा लगेगा, तो सामने वाले के साथ भी वैसा ही करें तो दुनिया बहुत खूबसूरत हो जाएगी। तो इस गोल्डन रूल को कब, कैसे और कहाँ अपनाएँ, तो इसका चार्ल्स श्वैब ने आंसर दिया है, हर जगह हर टाइम सामने वाले के बारे में अच्छा बोलें, उसकी प्रशंसा करें। कुछ एक फ्रेजेस हैं दोस्तों जो हम आम लाइफ में यूज करते हैं जो सामने वाले को अच्छा लगते हैं। जैसे कहीं मैंने आपको परेशान तो नहीं किया, धन्यवाद, आप कितने दयालु हैं, so kind of you etcetera. तो ऐसी ऐसी चीज़ें, फ्रेजेस बोल के भी आप सामने वाले का प्यार जीत सकते हैं, वो आपको लाइक करने लगेगा इमीडिएटली। तो दोस्तों सिक्स्थ प्रिंसिपल यही है कि दूसरे व्यक्ति को, सामने वाले व्यक्ति को इम्पोर्टेंट फील करवाएँ और ऑनेस्टली से करें ये चीज़, तो वो आपको इमीडिएटली लाइक करना शुरू कर देगा। तो ये थे छह रूल्स जिनसे आप लोगों को पसंद आ सकते हैं इमीडिएटली। तो आई होप आपको ये अच्छे लगे होंगे। तो आई होप आपको आज का वीडियो भी अच्छा लगा होगा।
अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मुझे लगता है मैं स्लो हूँ थोड़ा, लेकिन अगले चैप्टर से उम्मीद करूँगा कि थोड़ा फास्ट बोलूँ, क्योंकि चैप्टर थोड़े लंबे हैं। और एक रिक्वेस्ट करता हूँ, इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ये जो कुछ एक एग्जाम्पल हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, अदरवाइज पचासों ऐसे एग्जाम्पल अंदर दिए गए हैं इस बुक में, जो आप पढ़ के उनको समझ सकते हैं कि वो टॉपिक जो है उसके अंदर क्या कहना चाह रहे हैं। तो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much.